आज हम आपको एक ऐसे स्टार्टअप के बारे में बताने जा रहे हैं जो सूरत शहर में आधारित एक्स वाई एक्स एक्स है, जो एक ऑनलाइन मेन अंडरवियर ब्रांड है। सूरत में स्थित फैब्रिक का व्यापार करने वाले योगेश काबरा इस ब्रांड के संस्थापक हैं। ये अपनी कंपनी के लिए पूरे भारत में फैब्रिक का सामान खरीदकर सूरत व उनके आसपास के इलाकों में अपने ग्राहकों को बेचते हैं। उन्होंने अपनी कंपनी का स्टार्टअप करने की शुरुआत 2017 में अपने पिताजी के ऑफिस से की थी। सूरत में स्थित स्टार्टअप करने वाली एक्स वाई एक्स एक्स के बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं, जो कि पुरुष वर्ग के लिए एक अच्छा कंफर्ट अंडरवियर ब्रांड है। तो दोस्तों, उपस्थित हूं आपके साथ एक और इंस्पिरेशनल, मोटिवेशनल और Startup Story के साथ। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए मेहमान हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में घंटे का बटन जरूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे आने वाली मोटिवेशनल, लाइफ चेंजिंग और Startup Story की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की कहानी। योगेश काबरा जो कि इस ब्रांड के संस्थापक हैं, उन्होंने स्टार्टअप की शुरुआत 2017 में की थी। एक दिन उन्होंने अपने एक करीबी दोस्त से पूछा कि पुरुष वर्ग के लिए सबसे बेहतरीन उपहार क्या हो सकता है। उसके दोस्त ने बिना समय नष्ट किए बता दिया कि अंडरगारमेंट्स हमारे और आपके आसपास इनकी अक्सर कमी रहती है, या तो इनको फाड़ देते हैं या खो देते हैं, या फिर हम इनको लंबे समय तक उपयोग करते रहते हैं। उन्होंने इस बात का खुलासा करते हुए कहा कि ऐसा सिर्फ उनके या उनके करीबी दोस्तों के साथ नहीं होगा, बल्कि अधिकतर पुरुषों के साथ होता है। British multinational retail store Debenhams की रिपोर्ट के अनुसार जब पुरुष वर्ग रिलेशनशिप में होता है या रिलेशनशिप शुरू करने वाला होता है, तब भी नई नई अंडरवियर खरीदता है। योगेश काबरा ने इस रिपोर्ट पर अपनी सहमति देते हुए कहा कि हमें मार्केट में सर्वे करने पर ज्ञात हुआ कि इस सेगमेंट में पुरुषों के लिए विकल्पों की बहुत ही अधिक कमी है, जिसके कारण उन्हें कंफर्ट के साथ समझौता करना पड़ता है। जहां कंफर्ट का पूरा ध्यान रखा जाता है और वहां वैरायटी के मूल्य बढ़ जाते हैं। योगेश ने अपने ब्रांड की सहायता से इन सभी चुनौतियों को खत्म करने का विचार किया। भारत में आने से पहले यूएसए में पोस्ट ग्रेजुएशन की पढ़ाई पूरी की, फिर सूरत में आने के बाद उन्होंने यहाँ के भारतीय बाजार में आकर पता चला कि यहाँ पर अंडरगारमेंट्स के लिए विकल्प बहुत अधिक कम हैं। उनके अनुसार साधारणतया मल्टी ब्रांड स्टोर पर पुराने और बेकार के फैब्रिक अंडरवियर मिलते हैं। बड़े ब्रांड की रेंज 700 व उससे अधिक के होते हैं। साथ ही यह भी कहा कि ऊपर के कपड़ों के मुकाबले अंडरगारमेंट्स की अपेक्षा ज्यादा रखी जाती है कि वे बेहद आरामदायक फैब्रिक वाले होने चाहिए। वह व उनके परिवार के सभी सदस्य सूरत में फैब्रिक ब्रांड के अंडरवेयर को ऑनलाइन व आसपास की जगहों से ग्राहकों को बेचने का काम करते हैं। इस स्टार्टअप की शुरुआत 2017 में की गई थी। उनकी कंपनी पूरे भारत में फैब्रिक का सामान खरीदकर सूरत व आसपास के इलाकों में सामान बेचने का काम करता है। योगेश काबरा ने अपनी कंपनी की शुरुआत करने की नींव अपने पिताजी के ऑफिस से की थी। कुछ ही समय के बाद उनकी पत्नी ने भी इस काम को पूरा करने की जिम्मेदारी ले ली। इसके बाद कुछ ही समय में दोनों ने मिलकर अपनी कंपनी में 10 व्यक्तियों को नौकरी पर रख लिया, जो कि इस काम को अच्छा कर जानते थे। उनकी पत्नी इससे पहले एक्सिस बैंक में एनालिटिक्स के पद पर कार्यरत थी और उन्होंने अकाउंटिंग और फाइनेंस में मास्टर डिग्री प्राप्त की है। उनका टेक्सटाइल का व्यवसाय ही खानदानी पेशा है, जिसके कारण वे और उनके परिवार के सभी सदस्य हर समय फैब्रिक और उनकी उच्च गुणवत्ता के बारे में चर्चा करते रहते हैं। फैब्रिक और उनकी गुणवत्ता को ध्यान में रखते हुए उनके पिताजी हर समय गंभीर रहते हैं, जिसके कारण उनको इस व्यवसाय के क्षेत्र में व्यवसाय करने की नींव रखने के लिए उनके पास उचित और पर्याप्त जानकारी का अनुभव था। एक अच्छे व्यवसाय को लंबे समय तक चलाए रखने के लिए वह अच्छे व पुराने कार्यक्रमों को जोड़ने का प्रयत्न करते हैं, जिससे कंपनी और कारीगर दोनों तरक्की कर सके। योगेश काबरा के अनुसार अंडरवियर बनाना काफी जटिल कार्य है।
इस व्यवसाय में जितने भी कारीगर कार्य करते हैं वह सभी कम से कम एक साल का अनुभव वाले होते हैं, क्योंकि प्रोडक्ट की गुणवत्ता के साथ हम कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करते हैं। भारत में जितने भी बड़े बड़े अंडर गारमेंट के मैन्युफैक्चर हैं वे अपने उत्पादन को सीधे अपने नाम से ही बेचते हैं। वे किसी भी प्रकार के थर्ड पार्टी या दलाल के साथ काम नहीं करते। इन्हीं कारणों की वजह से उन्हें सही वेंडर की तलाश करना भी इस काम में काफी चुनौती को बढ़ा देता है। उनकी कंपनी में होने वाली समस्या के प्रमुख स्टार्टअप मिनिमम ऑर्डर क्वालिटी के हैं। उन्होंने अपनी कंपनी के अधिकतर काम शुरुआती दिनों में हिंदुस्तानी जुगाड़ से पूरा किया। उनकी कंपनी की टीम ने पहले निर्णय किया कि सबसे पहले हाई स्टैंडर्ड वाली यूनिट पर काम किया जाए। आगे योगेश बताते हैं कि ब्रांड के सभी गारमेंट स्थानीय समुदाय की महिला ही बनाती है। जिस आवश्यक वस्तु पर लोग ध्यान नहीं देते या नहीं सोचते या उतावलापन नहीं दिखाते हैं या सही से नहीं करते, उस सेगमेंट में वस्तु को ऑनलाइन मार्केट में उतारना उनका एकमात्र उद्देश्य है। अधिकतर लोगों को तरह तरह के फैब्रिक और टेक्सटाइल के बारे में पता नहीं होता है। उदाहरण के लिए उनका ब्रांड अंडरवियर के लिए माइक्रो मॉड्यूल फैब्रिक जो कि ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाले बीच वुड नामक पेड़ से निकाला जाता है। इसे सामान्यतः माइक्रोबियन के नाम से जाना जाता है और यह भारत में मौसम के बिल्कुल अनुकूल है। वर्ष 2017 के जनवरी के महीने में उनकी कंपनी ने ऑनलाइन मार्केटिंग के माध्यम से इस ब्रांड में आगे आए हैं और कंपनी की रिपोर्ट के अनुसार उनकी कंपनी की मासिक विकास दर 50% रही है। प्रत्येक महीने उनकी कंपनी 9000 यूनिट बेचती है और ऑनलाइन मार्केट के माध्यम से 20 लाख रुपए तक का रेवेन्यू उत्पादन कर लेती है। उनकी कंपनी का उत्पादन मूल्य एक सौ निन्यानवे रुपए से लगाकर चार सौ निन्यानवे रुपए तक का होता है, जो कि उनकी क्वालिटी के ऊपर निर्भर होता है। योगेश अपने व्यवसाय में लॉन्ज और स्लीपवेयर जैसे उत्पादन को भी शामिल करने की योजना बना रहे हैं, जिससे कि उनकी कंपनी का विस्तार हो सके और कारीगर भी उत्साह के साथ काम कर सके। अंडरगारमेंट के व्यापार में योगेश की कंपनी को कई तरह की कंपनियों के साथ प्रतिस्पर्धा करनी पड़ती है, जिसमें चेन्नई आधारित बटटॉक्स नामक कंपनी जो कि उनके साथ बराबर की टक्कर दे रही है, परंतु इसके बावजूद भी अपने दृढ़ निश्चय और अपने साहस के साथ अपनी कंपनी को चला रहे हैं और एक अच्छे लाभ को प्राप्त करने के लिए प्रयत्न कर रहे हैं। योगेश काबरा बताते हैं कि उन्होंने जल्दी दुर्लभ और बेस्ट कॉटन से बनी एक टी शर्ट की एक नई रेंज लॉन्च की है, जो उनके प्रॉफिट को दुगुना करने में सहायक होगी। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की हमारी कहानी हमें जरूर बताएं। इस प्रकार की मोटिवेशनल, लाइफ चेंजिंग और स्टार्टअप स्टोरी सुनने के लिए हमारे इस चैनल Hindi Story House को अभी सब्सक्राइब कीजिए, साथ में घंटे का बटन जरूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे आने वाली मोटिवेशनल Lifechangingstory की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो फिर मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।